नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ब्रिजेश सिंग और आप देखने लाइव उत्तर प्रदेश भार के सबसे अच्छे विश्वी द्याले में से एक दिल्ली की जवाहर ला लहनूर्ज उनिवर्स्टी रवीवार्प की रात एक बार फिर सुर्खियों में आ गई यहां केंपस में गुसकर कुछ नकाब पोशों ने छात्रों पर लाठी रंडे बरसाने शुरू कर दिये इस हिंसा में दो दर्जरते अधिक छात्र गया लोग हैं जिने एम सबस्ताल में भरती कराये गया है वही हिंसा के बात कहें कि वीडियो शोशल मीडिया पर सामने आया ह जिस पर कई सवाल उठ रहे हैं देखे हमारी खास सिपोर्ट वीडियो में देखा जा सकता है कि हिंसा फैलाने के बाद नकाब पोश लाठी डंडो के साथ जेन्यू केंपस से बाहर निकल रहे हैं वीडियो के मताबिक पूलिस या गाट किसी ने भी नकाब पोशों को पकड सकता है रोती हुई एक छात्र ने हिंसा के इस द्रश्ट के संबन ने बताया कि मैं कमरे में थी भगदर के बीच मैंने कई लड़कियों को आते देखा मैंने सबसी अपने अपने कमरे बंद कर लेने को कहा मैं जब वीडियो क्रिप लेने की कोशिश कर रही थी तब ही उन्ह स्यू प्रेसिडेंट आशी घोष की बुरी तरह पिटाई की गई है और उनके सिर से काफी खून बहा है यह कब रुकेगा पूर प्रधानमंत्री मनमुहन सिंग के मीडिया सलाकाट डॉक्टर संजय बारू जैन्यू एलुमिनाई और उनकी पत्नी विश्विद्याले में सि इसी ही बड़ी खबरों के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रहिए लाइव उत्तर प्रदेश